तो ये जान लेते हैं कि रियल नंबर्स को हिंदी में क्या कहते हैं। रियल नंबर्स को हिंदी में वास्तविक संख्या कहते हैं। अब हम लोग इसका इंट्रोडक्शन शुरू करते हैं। हम बचपन से ही जोड़, घटाव, गुणा और भाग के चार मूलभूत कार्यों का उपयोग कर रहे हैं। हमने इन संक्रियाओं को प्रकट कर संख्याओं, अभाज्य संख्याओं, परिमेय और अपरिमेय संख्याओं पर लागू किया है। इस अध्याय में हम पूर्णांकों पर दृश्यता की एक संक्षिप्त याद के साथ शुरू करेंगे और पूर्णांकों के कुछ महत्वपूर्ण गुणों को बताएँगे, जैसे कि यूक्लिड दृष्टि लेमा, यूक्लिड का विभाजन एल्गोरिथम और अंकगणित का मौलिक परिमेय, जो इसके शेष भाग में उपयोग किया जाएगा। पूर्णांकों और वास्तविक संख्याओं के बारे में अधिक जानेंगे। यूक्लिड विभाजन परिमेयिका हमें पूर्णांकों की विभाज्यता के बारे में बताती है। यह बताना और समझना काफ़ी आसान है। यह बताता है कि किसी भी धनात्मक पूर्णांक ए को किसी अन्य धनात्मक पूर्णांक आर बी से इस प्रकार विभाजित किया जा सकता है कि यह शेष आर को छोड़ देता है, जो कि बी से छोटा है। यह सामान्य लंबी विभाजन प्रक्रिया के अलावा और नहीं है। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका हमें दो धनात्मक पूर्णांकों के एच सी एफ की गणना करने के लिए एक चरणवार प्रक्रिया प्रदान करती है। इस चरणवार प्रक्रिया को यूक्लिड के एल्गोरिथम के रूप में जाना जाता है। हम धनात्मक पूर्णांकों का एच सी एफ ज्ञात करने के लिए इसका उपयोग करेंगे। अंकगणित की मौलिक प्रमेय हमें सकारात्मक पूर्णांकों को व्यक्त करने के बारे में बताती है। अभाज्य पूर्णांकों का गुणनफल यह बताता है कि प्रत्येक धनात्मक पूर्णांक या तो अभाज्य होता है या यह हो सकता है कि अभाज्य पूर्णांकों को ही घातों के गुणनफल के रूप में गुणन खंडित किया जा सकता है। इस प्रमेय के गणित और अन्य क्षेत्रों में कई महत्वपूर्ण अनुप्रयोग हैं। हमने, जैसा कि हमने पिछली कक्षाओं में अंकगणित के मौलिक प्रमेय का उपयोग करके धनात्मक पूर्णांकों का एच सी एफ और एल सी एम ज्ञात करना सीखा है।
इस अध्याय में हम कई संख्याओं जैसे under root two, under root three, under root five आदि की अपरिमेयता को सिद्ध करने के लिए इस प्रमेय को लागू करेंगे। हम जानते हैं कि एक परिमेय संख्या का दशमलव निरूपण या तो शांत होता है या यदि यह अशांत होता है तो यह दोहराना एक परिमेय संख्या का अभाज्य गुणन खंडन उसके दशमलव निरूपण की प्रकृति को पूरी तरह से प्रकट करता है।